गला सूखना एक ऐसी मामूली समस्या है जिसकी ओर हमारा ध्यान भी नहीं जाता। वास्तव में यह कोई समस्या नहीं है, बल्कि एक लक्षण है जो कई बीमारी की ओर संकेत देती है। सबसे पहले बात कर लेते हैं ऐसा क्यों होता है। वैसे तो गला सूखना एक आम समस्या है जो किसी भी मौसम में हो सकती है। जहां एक ओर उच्च तापमान होने और अधिक पसीना आने के कारण अक्सर गला सूखता है, जिससे बार-बार पानी पीने की इच्छा होती है। वहीं दूसरी ओर सर्दियों में पसीना नहीं निकलता, जिससे प्यास कम लगती है, लेकिन ठंडे मौसम की शुष्क हवा सांस के जरिए भीतर जाकर गला सुखा देती है। शरीर के स्पाइनल डिस्क और कार्टिलेज में 80% पानी होता है। ऐसे में अगर शरीर में पानी की कमी हो जाए तो व्यक्ति की शारीरिक गतिविधियों पर बुरा असर पड़ता है और ब्रेन भी सुस्त होने लगता है। खास तौर पर जोड़ों में दर्द की आशंका बढ़ जाती है। अगर किसी को अक्सर ऐसी समस्या होती है तो ये कुछ गंभीर बीमारियों के लक्षण हो सकते हैं। गले में पीछे की ओर टॉन्सिल नामक दो ग्लैंड्स होते हैं जो कि किसी भी प्रकार के संक्रमण से बचाव का काम करती है, लेकिन जब इनमें ही संक्रमण हो जाता है तो इसे टॉन्सिलाइटिस कहा जाता है। इस ग्लैंड्स में कई बार फंगल इन्फेक्शन हो जाता है। इसमें गला सूखने के साथ साथ निगलने में तकलीफ, गले में दर्द के साथ बलगम, कान में दर्द और बुखार जैसे लक्षण दिखने लगते हैं। ऐसी स्थिति में दवा लेने के साथ साथ ठंडी चीज़ों से परहेज और गर्म पानी से गरारे करने की सलाह दी जाती है। ओरल हाइजीन का विशेष ध्यान रखें और कोई तकलीफ न हो तो भी साल में एक बार रूटीन डेंटल चेकअप जरूर करवाएं। अल्कोहल और सिगरेट से दूर रहें। नींबू पानी पिएं या फिर सौंफ चबाएं। इससे मुंह में सलाइवा बनने की रफ्तार तेज होती है और गला नहीं सूखता है। अपनी डाइट में फलों और हरी सब्जियों की मात्रा बढ़ाएं। इससे शरीर में पानी की मात्रा संतुलित रहती है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।